अब ये जो मैसेज है वो बहुत ही प्राइवेट है दोस्तों, और जिसे मैं भेज रहा हूँ सिर्फ वही पढ़ना चाहिए। या फिर आप कोई पासवर्ड शेयर कर रहे हो या फिर कुछ भी ऐसा इंपॉर्टेंट चीज़ जो आप किसी को भेजना चाह रहे हो, बताना चाह रहे हो और सिर्फ वही पढ़े, जैसे कि मैंने इस मैसेज को भेज दिया। अब क्या होगा कि ये मैसेज जब इसके पास पहुंचेगा तो क्या होगा कि यहाँ पे नोटिफिकेशन में ही दिख जाएगा। यहाँ से मैंने ये मैसेज भेजा, यहाँ पे इस बंदे को ऊपर में ही दिख गया। जैसे ही नोटिफिकेशन डाउन करेगा मैसेज दिख गया। देख लो दोस्तों, मैं अगर यहाँ पे फिर से इस मैसेज को भेजता हूँ तो वो बंदे को ऊपर में ही दिख जाएगा, देखिए। लेकिन आज मैं आप सभी को आपके व्हाट्सएप के अंदर एक ऐसा तरीका बताने वाला हूं जिससे अगर आप किसी को भी मैसेज भेजोगे उस मैसेज का जो प्रीव्यू होगा वो यहां पे नहीं दिखेगा, वही चीज दिखेगा जो आप यहां पे दिखाना चाहोगे। तो दोस्तों ये कौन सी ट्रिक है, कैसे आप इसे यूज कर सकते हो, सब कुछ मैं आपको बताऊंगा इसी वीडियो के अंदर। तो अगर आप सभी ने अभी तक इस वीडियो को एक लाइक नहीं किया है तो यार जल्दी से इस वीडियो को एक लाइक कर देना, चैनल पे नए हो तो यार Subscribe कर लेना और घंटी को ऑन करना मत भूलना। अगर आप सभी वैसा मैसेज भेजना चाहते हो जो सिर्फ सामने वाला ही देखे और कोई ना देखे, तो उसके लिए आपको ये एप्लीकेशन ओपन करना होगा। इस ऐप का डाउनलोड लिंक मैंने आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं, तो इस ऐप को ओपन कर लीजिएगा। यहाँ पे बहुत ही सिंपल सा साधारण सा इंटरफेस है दोस्तों। तो यहाँ पे आपको करना क्या है, इस मैसेज को हटा देना है। यहाँ पे जो आप लिखना चाहो वो लिख सकते हो। जैसे कि यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, ये जो मैसेज मैंने अभी यहाँ पे लिखा ये सामने वाले को नोटिफिकेशन में दिखेगा, क्या देख रहे हो। और यहाँ पे हिडन मैसेज अब हम लिखते हैं, कल कब मिलने आ रही हो। वाह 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 वाह, क्या बात है, क्या बात है, मस्त मैसेज है। कोई देख लेगा तो चप्पल गिराएगा, है ना। तो यहाँ पे आपको क्या करना है कि अब इसे कॉपी कर लेना है। कॉपी हो गया तो अब यहाँ पे आपको क्या करना है, व्हाट्सएप में आना है और जिसे आप भेजना चाहते हो, अगर आप सभी कुछ भी छेड़छाड़ करोगे तो ऐसा दिखेगा, लेकिन आपको क्या करना है, यहाँ पे आकर चुपचाप इस मैसेज को पेस्ट कर देना है। यहाँ पे चुपचाप आकर उस मैसेज को इस तरीके से पेस्ट कर देना है। कुछ भी यहाँ पे छेड़छाड़ नहीं करना है, सिंपल सा यहाँ पे सेंड कर देना है। जब आप सेंड करोगे तो यहाँ पे रीड मोर का मैसेज आ जाएगा। अगर ऐसा मैसेज जाता है तो पट से इसे डिलीट कर देना, वरना वहाँ पे दिख जाएगा, ठीक है। तो ये देखिए मैसेज यहाँ पे मेरे पास आ गया है, आप देखो, देख रहे हो ना। चलो मैं आपको एग्जाम्पल के लिए ऊपर वाला डिलीट कर देता हूँ, वरना कंफ्यूज हो जाओगे कि मैसेज तो दिख ही रहा है। देखो क्या देख रहे हो, है ना, उसके नीचे वाला मैसेज नहीं दिख रहा है, देख लो। चलो मैं इसको सीन करके फिर से मैसेज भेजता हूँ। सेम मैसेज फिर रहने देता हूँ, ऊपर में कुछ और मैंने लिख दिया, कॉपी टू क्लिपबोर्ड, कुछ छेड़छाड़ नहीं करना है, बस यहाँ पे आना है और यहाँ पे लॉन्ग प्रेस करना है, पेस्ट का एक ऑप्शन है, इस पे क्लिक कर देना है और चुपचाप इस मैसेज को भेज देना है। ये देखो मैसेज यहाँ पे पहुँच चुका है। अब देखो दोस्तों, जैसे ही नोटिफिकेशन कोई डाउन करेगा बस यहाँ पे यही दिखेगा और उसके बाद डॉट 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 लगा रहेगा, कोई चाहकर भी ये मैसेज नहीं पढ़ सकता है। जिसे आपने मैसेज भेजा है वो चाहेगा तो पढ़ सकता है, क्योंकि उसको तो पता है कि बस यहाँ पे मुझे क्लिक करना है और मेरा व्हाट्सअप खुल जाएगा। यहाँ पे रीड मोर पे क्लिक करेगा, वो मैसेज पढ़ लेगा। कल कब मिलने आ रही हो, आय हाय। यहाँ पे देखो रीड मोर पे क्लिक करेगा, मैसेज पढ़ लेगा। तो बस दोस्तों यही काम आपको करना है और इसके बाद आप इस ट्रिक का इस्तेमाल बड़े ही मज़े के साथ यूज कर सकते हैं। अगर आप सभी को ये वीडियो पसंद आई होगी तो ज़रूर से इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे नए होंगे तो यार सब्सक्राइब कर लेना और घंटी को अभी तक ऑन नहीं किए होंगे तो जल्दी से ऑन कर लेना। तो हम मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिएगा। Take care, till then and good bye.